वेलकम तो लाइस्टो मैं होधी तेन को है और आज हम बात करें के Crude Oil और जिंक का उपण देखें के हम कहां पे anti कर सकता है और कहां exit हो सकता है तो यहां पर आप देख सकता है यह Crude Oil तो Crude Oil क्या हुआ है अब देख सकते है एक Head & Soldier pattern के लिए ले रहा है यहां पर यहां पर देख सकता है यहां पर पहले एक Left soldier बनाया है यह Head बनाया है और एक Right soldier बना नहीं तो मुझे लगता है यहां पर अगर यह from हो गया तो Head & Soldier का है तो मुझे लगता है यह Market around 4300 का आसपास आ सकता है 200 Moving Average से है यहां यहां तक आ सकता है तो लेकिन हम Anti कहां करेंगे आज देखेंगे उसका ओपर तो यहां पर मैंने डो लाइन ड्रो कर दिया क्योंकि यहां पर देख सकते है थोड़ा यहां पर दोजी पेटर्न फ़र्म के एक विरिस पैटर्न है यहां पर तो इसलिए मैंने डो लाइन ड्रो कर दिया connect जो supporting लाइन बना दिया तो अगर आपने क्रूडवल को sell किया तो जदा जिस जदा यह जिसे दो लाइन डिया हुए तो यहां तक ही आप sell कर सकता है तो यह दो लाइन आपका आगया जैसे आप मैंने 15 मिनित में आया तो देख सकते है आप दो लाइन एक है 3713 तो जैसे previous लोग यहां तक ही market आ सकता है तो यहां से फि फिर चेक बाउंस लेके फिर से ऊपर जाने का संसे से तो अगर यहां पर बाय कर देंगे तो market निशे आने का संसे से तो बाय कहां लेना है अगर आपको मिला नियर 3700park का आसपास घुझा इहां पहर आपको मिला तो धाय में जा सकते है अगर इसको ब्रेक आउट कर दिए तो मरेक इसको breakout कर दिया तो next cell of 100 point का नीचे में है जैसे 3600 यहां तक आ सकता है अगर इसका अपर बाई जाएंगे तो बाई जाने के लिए आप यह जो moving average देख रहा है जैसे 3800 का असपास इसका उपर से आप बाई में जा सकता है यह कुरू डाल में